नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं सभी का खैर मकदम करती हूं। आप जानते ही हैं, आपको बताने की ज़रूरत नहीं है कि राजनीति में कोई कितना भी किसी का सगा क्यों ना हो, लेकिन रिश्ते में अगर कोई फ़ायदा नहीं है तो उस रिश्ते को ख़त्म कर दिया जाता है। और ये भी कहते हैं कि राजनीति में मुनाफा ही देखा जाता है। अब देखिए ना, विप्लव देव ने तेरह मई को अमित शाह से मुलाकात की और चौबीस घंटे के भीतर ही उन्होंने अपना इस्तीफा भी दे दिया। अब कहने को ये भी हो सकता है कि उन्होंने पार्टी के कहने पे इस्तीफा दिया है, लेकिन उनके दिल में क्या है ये तो वही जानते हैं। लेकिन त्रिपुरा में विप्लव देव के इस्तीफे के बाद अब BJP ने आ, manik saha को नया मुख्यमंत्री बनाने का फैसला किया है। BJP विधायक दल की बैठक में साहा के नाम पे मुहर लग चुकी है। विप्लव देव के इस्तीफे के बाद कई नामों की चर्चा चल रही थी, लेकिन manik saha का नाम सबसे ऊपर है। आखिरकार तमाम नेताओं ने साहा को ही विधायक दल का नेता चुना, जिसके बाद अब वो जल्द शपथ लेकर के CM का पद संभाल सकते हैं। manik saha राजभवन के लिए निकल चुके हैं, ये भी कहा जा रहा है। और मैं आपको बताऊं कि manik saha त्रिपुरा BJP के अध्यक्ष हैं और राज्यसभा सांसद भी हैं। पार्टी ने चुनाव से ठीक एक साल पहले उन पर भरोसा जताते हुए ये अहम जिम्मेदारी उन्हें सौंपी थी, क्योंकि पिछले कुछ सालों से त्रिपुरा में BJP नेताओं की पार्टी छोड़ने का सिलसिला लगातार जारी था और इसके पीछे जो वजह बताई जा रही थी वो थी विप्लव देव। इसके लिए उनको दोषी माना जा रहा था एक तरह से। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि तेरह मई को विप्लव देव ने दिल्ली में गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की और इस मुलाकात के ठीक चौबीस घंटे के बाद आज यानी कि चौदह मई को उन्होंने राज्यपाल के पास जाकर के अपना इस्तीफा सौंप दिया। इस्तीफा देने के बाद विप्लव देव ने ये साफ कर दिया कि आला कमान के कहने पर ही उन्होंने ये इस्तीफा दिया है, इस्तीफा देने का फैसला किया है। साथ ही उन्होंने ये भी कह दिया कि ये पार्टी के ऊपर है कि वो उन्हें क्या जिम्मेदारी देते हैं, जो भी जिम्मेदारी मिलेगी वो उसे निभाएंगे। अब जब इतनी बात हो गई है तो मैं आपको बता दूं कि manik saha कौन है। त्रिपुरा BJP के अध्यक्ष और त्रिपुरा के होने वाले मुख्यमंत्री manik saha पेशे से एक डेंटिस्ट है। साहा ने इस साल की शुरुआत में ही त्रिपुरा से एकमात्र राज्यसभा सीट जीती थी और दो हज़ार सोलह में उन्होंने कांग्रेस छोड़ी थी और BJP का दामन संभाला था। साहा को दो हज़ार बीस में BJP का प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया था और साहा ने विप्लव कुमार देव की जगह ली थी, जिन्होंने पच्चीस साल पुराने कम्युनिस्ट शासन को समाप्त करते हुए दो हज़ार अठारह में भगवा पार्टी की कहीं शानदार जीत दिलाई थी। manik saha त्रिपुरा क्रिकेट एसोसिएशन के भी अध्यक्ष हैं और मुख्यधारा की राजनीति में आने से पहले साहा अपनिया स्थित त्रिपुरा मेडिकल कॉलेज में पढ़ाते थे। तो दोस्तों, आपको ये कंटेंट कैसा लगा मुझे आप मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मुझे आपके राय का इंतज़ार रहेगा। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, इस वीडियो को आप शेयर भी कर सकते हैं। फिलहाल इतना ही, मैं फिर मिलती हूँ आपके साथ किसी और खबर को लेकर के, किसी और किस्से को लेकर के। तब तक आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए। जय हिंद।